हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट welcome है, स्वागत है आप सभी का Stark Study में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले class 10th matric board exam 2022 के लिए most vvi objective question लेकर क्या है। sanskrit का मॉडल प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं हम लोग। तो जो भी बच्चे नए हैं और अभी तक चैनल के माध्यम से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए और लास्ट तक बने रहिएगा इस वीडियो में। लास्ट में बेल आइकन प्रेस करके अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह से हम लोग प्रत्येक सब्जेक्ट का प्रत्येक दिन मॉडल सेट प्रैक्टिस करते रहेंगे क्योंकि एग्जाम भी काफ़ी नज़दीक है। दोस्तों, यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट का free of course study material प्राप्त कर सकते हैं Stark Study डॉट कॉम के माध्यम से। डायरेक्ट गूगल पे आप लोग सर्च करके मॉडल सेट प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि महाकंपे कह अपतत। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, पथिकः। पथिकः। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू नंबर, वस्तुतः असहिष्णुता च अशान्तेः कारणद्वयम्। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, द्वेष। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर, एको देश अप्रस्य उत्कर्ष दृष्ट्वा किम करोति। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, द्वेष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर, चरक सुश्रुत सीसा कास्य विषयस्य ग्रंथो अस्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयुर्वेद। तो चरक किसका सही रचना किया था? तो आयुर्वेद का। Most vvi question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, आर्यभट्टस्य ग्रंथ डैश अस्ति। तो आर्यभट्टस्य किसका ग्रंथ है, यानी किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया आर्यभट्टियम के द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, पाश्चात्य देशु अनुशासनम अपि अभिधीयते। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अध्ययन विषयः। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, तुषिनम इत्यर्थः कः। इसका राइट आंसर हो जाएगा मौनम। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर, स्त्री नाम गति कः। स्त्री का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, पति। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर, बालिका नाम गति क। बालिका का क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जननी। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर, प्राचीन काले शिष्य फिल इन द ब्लैंक्स इति कथेत असम। तो प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था? इसका राइट आंसर होगा ब्रह्मचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलेवन नंबर, अग्नि स्थापनम कस्मिन् संस्कारे भवति। यानी अग्नि स्थापन कौन सा संस्कार है? टोटल सोलह संस्कार होता है, तो वो भी याद रखिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा विवाह संस्कारे, यानी फेरा जो लिया जाता है तो अग्नि के समीप वो किस में? विवाह संस्कार में। तो इसको इस तरह से आप लोग याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर, अन्न प्रशासनम कदा भवति? अन्न प्रकाशनम कदा भवति? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी शैशवसु कार्येषु। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन नंबर, स्नातक परीक्षायां किम स्थान प्राप्यते? स्नातक परीक्षा का जो स्थान होता है वो किस स्थान पर होता है, यानी केमा स्थान पे होता है? तो ये होता है प्रथम स्थानम। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थाभावे सह कथम महाविद्यालये प्रवेशम मलभवतः? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए छात्रवृत्तिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर, कह प्रीता अभुवनम? इसका राइट आंसर हो जाएगा हाँ, समिति सदस्य, डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर, करुणिकम विना केशाम गति नास्ति? इसका राइट आंसर है अलस्या नामम, राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर, कति पुरुषा सुप्ता आसनम? कति पुरुषा सुप्ता आसनम? इसका राइट आंसर हो जाएगा चत्वारः, इसका राइट आंसर ए हो जाता है। चत्वारः मतलब क्या होता है? चार होता है। त्रय मतलब क्या होता है? तीन होता है। पंचह मतलब पाँच, दस मतलब दस। तो वन से लेकर के ट्वेंटी तक इसको भी आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है कि लिखने के लिए भी आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, आलस्य कथा पाठस्य लेखक कः? ये आलस्य कथा पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है विद्यापति के द्वारा, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन नंबर, हरिण्मयन पात्रेण कस्य मुखम अपिहितुम? नेक्स्ट क्वेश्चन है हरिण्यम पात्रेण कस्य मुखम अपिहितुम? इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइनटीन का बी सत्यस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कस्मै प्राप्ते मुखम अपवारिण्यात? इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी का ए सत्य धर्माय। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर, अस्न्यमानः नदम कुत्र मिलन्ति? स्नयमानः नदी किसमें यानी कहाँ पे जाकर के मिलता है? तो ये मिलता है समुद्र में जाकर के, तो क्या हो जाएगा? समुद्रे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर, नरकस्य कति द्वाराणि सन्ति? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए त्रीणि। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, हस्य सारे सेविता का नदी अस्ति? तो हंस संसार सेविता नदी कहाँ पे स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का ए मंदाकिनी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर, मंदाकिनी का आसित, मंदाकिनी कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नली नीमम इव। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर, वसुधा इति पदस्य पर्यायः अत्र क, यानी वसुधा का पर्याय मतलब क्या होता है? उल्ट मतलब किसका पर्यायवाची शब्द है। पर्याय का मतलब क्या होता है? परिवाची शब्द। वसुधा किसका पर्यायवाची शब्द है? तो ये पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, अस्मद शब्द का षष्ठी बहुवचन का रूप लिखे। तो अस्मद शब्द किसका षष्ठी बहुवचन है? तो ये है अस्माकम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, नदी शब्द का रूप सप्तमी में एक वचन में क्या होगा? नदी शब्द का सप्तमी में एक वचन होगा नदाम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर, विदुष शब्द का षष्ठी एक वचन का रूप लिखे। विदु शब्द का षष्ठी एक वचन का रूप है विदुष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अतितिष्ठत में मूल धातु क्या है? अतितिष्ठत में मूल धातु है अस्थात। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, वो भूयते पद में मूल धातु कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी भू। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर, गम धातु का रूप लोट लकार के मध्यम पुरुष एक वचन क्या होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी गच्छत। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, अनुकृति में कौन सा उपसर्ग है? अनुकृति में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें अनु उपसर्ग है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, प्रति उपसर्ग से कौन सा शब्द बनता है? प्रति उपसर्ग से प्रतिकार शब्द बनता है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर, परा उपसर्ग से कौन सा शब्द बनेगा? तो परा उपसर्ग से बनेगा पराजाय। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, पठ जोड़ कत्वा से कौन सा शब्द बनेगा? तो ये संधि विच्छेद है। पठ जोड़ कत्वा बराबर क्या हो जाएगा? पठित्वा। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, विष्णु जोड़ अन्न से कौन सा शब्द बनेगा? तो विष्णु जोड़ अन्न को मिलाएंगे तो बनेगा वैष्णव। तो इसका राइट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, सुंदरतम में कौन सा प्रत्यय है? तो सुंदरतम में कौन सा प्रत्यय है? तो इसमें है तमम प्रत्यय, यानी तपम प्रत्यय है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्री जोड़ कत्व से कौन सा शब्द बनेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी श्रुतः। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर, बांधव में पद में कौन सा प्रत्यय है?
तो बंधवह में जो प्रत्यय है वो है बंधु जोड़ अन प्रत्यय, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर, जी जोड़ यत से कौन सा शब्द बनेगा? जी जोड़ यत से शब्द बनेगा जेयम, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर, वक्तुम पद में कौन सा प्रत्यय है? तो प्रत्यय चैप्टर आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तुमुन प्रत्यय है वक्तुम में, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू नंबर, गंतव्यम पद में कौन सा प्रत्यय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, त्वत प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर, यथा पद में कौन सा प्रत्यय है? यथा में ए प्रत्यय है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए यानी थाल प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर, साध्वी पद में कौन सा प्रत्यय है? तो साध्वी पद में जो प्रत्यय है वो है री प्रत्यय, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, नर शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो नर का स्त्रीलिंग आप लोग को भी पता होगा, तो नर का क्या हो जाएगा? नारी या नारी का नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, विदुषी में कौन सा स्त्री प्रत्यय लगा है? तो विदुषी में री प्रत्यय लगा है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन नंबर, नायिका में कौन सा स्त्री प्रत्यय लगा है? नायिका में लगा है टाप प्रत्यय, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर, रामः का धातु प्रत्यय कौन सा है? तो रामः का धातु प्रत्यय है रम जोड़ घनम, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन नंबर, भवित्वम का धातु प्रत्यय कौन सा है? भवित्वम का धातु प्रत्यय है भूजोड़ त्वत, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, भोगः का धातु प्रत्यय कौन सा है? भोगः का धातु प्रत्यय है भुज जोड़ घनम, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी वन नंबर, अनोह अनियानम कह, अनोह अनियानम, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आत्मा, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू नंबर, किम जयम प्राप्नोति, इसका राइट आंसर होगा फिफ्टी टू का ए सत्यम। तो इसमें हम लोग टोटल आज वन टू हंड्रेड क्वेश्चन करेंगे एक ही वीडियो में, तो आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है, ताकि हम लोग कंप्लीट मिल करके हंड्रेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे एक ही वीडियो में, क्योंकि काफ़ी कम समय है, इसीलिए हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे दिन में तो आप लोग का सारा कवर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये मॉडल प्रैक्टिस सेट है और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के आने वाले दिनों के लिए, यानी आने वाले एग्जामों के लिए। तो लास्ट तक ज़रूर आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी थ्री नंबर, करुणिकम बिना केशाम गति नास्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी थ्री का सी अलसा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर नंबर, संस्कृत साहित्य लेखिका पाठकस्य महत्वं प्रतिपादयति। इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी फोर का सी महिलायः। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव नंबर, कस्य यानाम पुरुषे नारीभिश्च चलति। इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी फाइव का डी समाजस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स नंबर, आधुनिक संस्कृत लेखिकासु क प्रसिद्धा। आधुनिक संस्कृत के लेखिका कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी सिक्स का क्षमा राव। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन नंबर, कह सीमितो व्यंग्य रूप प्रयुज्यते। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी संस्कार शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी एट नंबर, नीति श्लोक का नाम रचनाकार क अस्ति, यानी नीति श्लोक का रचनाकार कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये महात्मा विदुरः। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन नंबर, विदुर नीति कस्य रचना अस्ति, यानी विदुर नीति किसके द्वारा रचा गया था? तो ये रचा गया था महात्मा विदुषी के द्वारा। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नंबर, विदुर नीते संकलित पाठस्य नाम किम अस्ति। विदुर नीति के द्वारा संकलित पाठ जो है उसका क्या नाम था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नीति श्लोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन नंबर, अयोध्या कांड्य कस्य ग्रंथस्य अस अस्ति, यानी अयोध्या कांड किस ग्रंथ से लिया गया है? तो आप लोग को भी पता होगा ये रामायण से लिया गया है, रामायण का है अयोध्या कांड, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू नंबर, रघुवंश महाकाव्यम कस्य रचना अस्ति। रघुवंशम जो महाकाव्य है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है कालिदास के द्वारा, यानी कालिदास्य। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। और महाभारत भी पूछ सकता है, तो महाभारत किसके द्वारा लिखा गया? वेदव्यास के द्वारा। रामायण भी पूछा जा सकता है, तो रामायण किसके द्वारा लिखा गया था? महर्षि वाल्मीकि के द्वारा लिखा गया है। तो ये सब सारा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री नंबर, टोटल आज हम लोग को हंड्रेड क्वेश्चन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री नंबर, धृतराष्ट्रस्य प्रश्नस्य उत्तरं कः ददाति? धृतराष्ट्र के द्वारा क्या प्रश्न का उत्तर दिया गया था? तो ये था विदुरः। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फोर नंबर, धृतराष्ट्र कथम प्रश्न पृच्छति? धृतराष्ट्र के द्वारा क्या प्रश्न पूछा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वचितस्य शांति, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव नंबर, कर्णस्य दानवीरता पाठस्य रचयिता कः अस्ति? कर्णवीर जो था वह दानवीर था, उसके द्वारा कौन सा पाठ रचित किया गया है? तो ये किया गया है भाष्य, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स नंबर, कर्णस्य दानवीरता पाठः कुतः संकलितः? यानी किस पाठ से संकलित है? तो ये संकलित है महाभारत से, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, महाभारतात्। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन नंबर, कर्ण कस्य पक्षतः युद्धम करोति? यानी कर्ण जो था किसके पक्ष से युद्ध कर रहा था? तो ये कर रहा था कौरव के पक्ष से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, कौरव पक्षतः। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूर्यपुत्र कः अस्ति? सूर्यपुत्र कौन था? तो ये कर्ण था, किसका? सूर्यपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन नंबर, भारतवर्षे केषां महती परंपरा श्रूयते? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटी नाइन का सी, शास्त्रा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर, शास्त्राणि कस्य श्रोता स्वरूपाणि सन्ति? इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी का समस्त ज्ञानस्य, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty sorry seventy one number, शास्त्रीयकारः पाठे का शैली आसादिता वर्तते? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, प्रश्नोत्तर शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू नंबर, छात्रः कस्य अभिवादनं कुर्वन्ति? छात्र किसका अभिवादन करता है? तो ये शिक्षकस्य यानी शिक्षक का सभी छात्र करते हैं, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री नंबर, कृषि विज्ञानम केन रचितम? यानी कृषि विज्ञान जो चैप्टर है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है पराशरेन के द्वारा, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर नंबर, बुद्ध काले पाटलिपुत्रस्य नगरस्य नाम किम? यानी बुद्ध के समय में पाटलिपुत्र नगर का नाम क्या था, क्या रखा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पाटलिग्रामः।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव नंबर, तज्य कह प्रकृति प्रत्यय कौन है? तो तज्य में कौन सा प्रकृति प्रत्यय है? यह है तज्यन जो नयत, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स नंबर, वेद कह प्रकृति प्रत्यय कौन है? वेद में कौन सा स्त्री प्रत्यय है, सॉरी प्रकृति प्रत्यय है? तो ये है विद जोड़ घनन, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन नंबर, दर्शक कह प्रकृति प्रत्यय कौन है? दर्शक में कौन सा प्रकृति प्रत्यय है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए दृश्यन नुवलम, इसका राइट आंसर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट नंबर, श्रोता का प्रकृति प्रत्यय कौन है? श्रोता का प्रकृति प्रत्यय कौन है? श्रुजोड़ त्रिन, इसका राइट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर, बोध कह प्रकृति प्रत्यय कौन है? तो बोध में कौन सा प्रत्यय है? तो ये है बुध जोड़ घनन, इसका राइट आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नंबर, नीति कह प्रकृति प्रत्यय कौन है? नीति में कौन सा प्रकृति प्रत्यय है? यह नी जोड़ किन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी वन नंबर, भवानी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? भवानी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? तो स्त्री स्त्री प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी टू नंबर, मृग शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो मृग का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? मृगी, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी थ्री नंबर, सूर्य में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? सूर्य में स्त्री प्रत्यय है चाप स्त्री प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एटी फोर नंबर, अभिनेत्री में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? अभिनेत्री में रिप स्त्री प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी फाइव नंबर, साध्वी में कौन सा स्त्री प्रत्यय है? साध्वी में रिस स्त्री प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी सिक्स नंबर, मातृ जो ऋणम की संधि है? तो मातृ जोड़ ऋणम बराबर होता है मातृनम, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी सेवन नंबर, वाक जोड़ ईसह का संधि करें। तो वाक जोड़ ईसह का संधि विच्छेद हो जाएगा वागिसह, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी एट नंबर, मुनि शब्द का रूप षष्ठी एक वचन में क्या होगा? मुनि शब्द का षष्ठी एक वचन में या मुने, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नाइन नंबर, पास्यति में मूल धातु निम्नलिखित में से कौन है? पास्यति में मूल धातु क्या है? पा है, तो इसका राइट आंसर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी नंबर, वर्णते में मूल धातु है, तो वर्णते में कौन सा मूल धातु है?
तो यह है वृत्त धातु, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 91 नंबर, दा धातु का रूप लट लकार के प्रथम पुरुष बहुवचन में कौन सा होगा? तो दा धातु का प्रथम पुरुष में हो जाएगा ददती, इसका राइट आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92 नंबर, दृश्य धातु का रूप लट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन में क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी पश्यामः। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93 नंबर, ब्रह्माण्य पद में कौन सा विभक्ति है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी चतुर्थी विभक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94 नंबर, स्रसः पद में कौन सी विभक्ति है? स्रसः पद में पंचमी विभक्ति है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 नंबर, श्री राम शब्द में कौन सा समास है? श्री राम शब्द में मध्यम पदलोपी समास है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 नंबर, अनन्य पदार्थ प्रधानो बहुव्रीहि सूत्र का उदाहरण है, यानी कि समास का उदाहरण है, तो ये है चक्रपाणि का उदाहरण, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 नंबर, श्रोता का प्रकृति प्रत्यय कौन है? श्रोता का प्रकृति प्रत्यय है श्रुजोर त्रिज, इसका राइट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 नंबर, दृश्य जोड़ त्वच से कौन सा शब्द बनेगा? दृश्य जोड़ त्वच से कौन सा शब्द बनेगा? तो ये बनेगा दृष्टव्य, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 नंबर, ऐश्वर्यम पद में कौन सा प्रत्यय है? ऐश्वर्यम पद में से प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 नंबर और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, वी जो उपसर्ग से कौन सा शब्द बनेगा? तो ये बनेगा विवाह, विवाह, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग एक ही वीडियो में कितना 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो जो भी बच्चे पिछला वीडियो नहीं देखे हैं वो देख लीजिएगा, काफ़ी सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसमें कुछ क्वेश्चन स्पष्ट नहीं दिखा रहे तो इसके लिए सॉरी, ठीक है, वो बुक में ही ऐसा प्रॉब्लम था, ठीक है। तो मिलते हैं इसी तरह से हम लोग 100 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे, 80 क्वेश्चन का एक साथ प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, तो बहुत सारे मॉडल सेट आप लोग को प्रैक्टिस करना है ताकि एक भी क्वेश्चन एग्जाम में इससे बाहर न आए, ठीक है। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जो भी बच्चे अभी तक नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए Stark Study डॉट कॉम और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा इस तरह का वीडियो का प्रत्येक दिन नोटिफिकेशन पाने के लिए, ठीक है। इसी तरह से एग्जाम का तैयारी करते रहिए। ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।